अगर वादा किया जा रहा है तो 0.1% चांसे कि वो पूरा होगा पाते तो बहुत सारे कोचिंग क्लास वाले भी करते हैं वो वादे भी कहां पूरे होते हैं नहीं वादा तो तोड़ने के लिए किया जाता है अध्यात्म पूरी तरह से गायब हो रहा है सेक्स की दवा ले रहा है 20 साल का युवा या आप तभी मोदी डाइनस्टी को लेकर कुछ कहते हैं उसके आगे पीछे का मुझे नहीं कंटेक्स पता लेकिन वो बहुत वाइरल हुआ तंज मैंने किया था कि मोदी जी को कुछ नहीं सोचना चाहिए अखलेश यादो जी हमारा जो देता है यूपी में एक जमाना था जब वाइरल मौसम के हिसाब से हुआ करता था लेकिन आजकल तो वाइरल कभी भी हो जाता है और ये वाइरल जो है वो कभी भी आपके मुबाइल फोन पर आ सकता है तो आज ऐसी ही एक शक्सियत से मुलाकाद करेंगे जो अक्सर वाइरल होते रहते हैं जिनकी बातें अक्सर वाइरल होती है बहुत स्वागत है आवद हुजा जी आपका और सवाल जवाब बाचीत ये तो आप एक तरीके से कहा जाए है कि आपके व्यक्तित्व से जुड़ा हुआ है पहला सवाल इसी चीज़ को लेकर कि यूपी स्परेंट से लेकर टीचर और फिर वाइरल टीचर तक का सफर कैसा रहा बहुत अच्छा सफर रहा समय के साथ साथ चीज़ें बजलती रही तैयारी किया और तैयारी ने एक व्यापक दिर्स्ट रिकोड दिया मेरा मानना यह है कि जो इतने लोग आई-स की तैयारी करते हैं उनका एक बहुत ब्रहद दिस्ट रिकोड पैदा हो जाता है और कुछ ऐसी परिस्तितियों में मैं सिक्षा की डिरेक्शन मुड़ा जैसे कि मैं बार-बार कहता हूं कि मैं एक एक सिदेंटल टीचर हूं और फिर कोरोना आया और कोरोना के समय मैंने प्रोग्राम शुरू किया नौजवान करांती जिसमें मेरा उद्देश यही था कि किसी तरह लोगों को उत्साहित रखा जाए और फिर जब मैं पहली बार वायरल हुआ और लोगों ने मुझे फोन करके और लेकिन उजज़र आपको अक्सर इसी नाम से जाना जाता है और वायरल होते हैं लेकिन आपकी वायरल जो बाते होती हैं उनमें अक्सर आप जो है किसी ने किसी चीज़ के ऊपर चटके होते हैं कुछ गुसा कर रहे होते हैं कुछ तीखे बयान दे रहे होते हैं यह आप सोच समझ के देतें या वही कलिप जो है वो काटी जाती है या यह आपका मिजाज है नहीं यह मेरा मिजाज करके और हम उससे हिसाब नहीं मांगते तो एक समय ऐसा आएगा जब वो हमारे पैसे को मिस्यूज करने लगेगा ऐसे ही जब तक इस देश के लोग बजट नहीं समझेंगे परी चोटी सी बात है हमारा सरकार हमारी प्रतिनीदी हमारा पैसा खर्चा करते हैं हमारी जंता जानन नहीं नहीं है अब इन बातों को जब मैं बोलता हूं कि आज लोग परिशान है कि साब राजनीती बहुत खराब है राजनेता बहुत खराब है कोई खराब नहीं है आप जागरुख हो जाओ सब कुछ अच्छा हो जाएगा लेकिन अक्सर वह देखता है कि जान भी ले तो का जोर तो चलते नहीं है निहीं जोर तब चलेगा यह बड़ी अच्छी बात है अगर वो जाने गा तो झागरुखता पैंदा करेगा जो भी जागा उसमें जगाने की कोशिश की चाहे वो बुद्ध हों, चाहे महावीर हों, चाहे गुर्नानक हों, चाहे कबीर हों, जितनी जागरिती बढ़ेगी इस देश में, उतनी जागरुकता बढ़ेगी इस देश में, और वो जागरुकता धीरे धीरे फिर इस देश की विवस्था में सुधार लाना शुरू करेग कि वादे उन्होंने बहुत किये और वादा करने सबकी आदत है और वादे पूरे नहीं होते हैं चाहे वह नोँ हो में राजनीति में मैं मलब वादा का सिध्धान्त है अगर वादा किया जा रहा है तो । वन परसेंट कि अच्छा दिन आएगा या नहीं आएगा को रोना बीच में आ जाएगा डीमानटाइशन आ जाएगा तो कुछ तो बुरा दिन आएगा अब कहां से जवाब देंगे वो कि इस बुरा दिन की वज़ा क्या है वादे तो गारंटी हो गए ने अलग अलग बाते हैं गारंटी लिए वादे में फर्क है करना फिक तो दो लिए किए जबता को कि आउगे घे तर आरे तोड के लाएंगे और चांडा के लएंगे यह इस दयशकी जनता कोचिंग ने कर यह कह दिया कि आप हमारे पास आई है हम आपका सेलेक्शन कराएंगे फिर तो वह बिलकुल अनर्थ करने वाली बात है वह संभवी नहीं है जैसे पांच भाई दोनाचार से सीख रहते हैं टीचर एक ही था लेकिन उस पांचों में से सिर्फ एक अर्जुन है पांचों अर्जुन नहीं बन पाए है हम लोग यार्जुन मिल जाते हैं पर थोड़ा जाते हैं आरजुन बनने की स्थिती Mr. उन्हें हम जगाने की कोशिश करते हैं पर हम वादा नहीं कर सकते हैं अगर हमें ये तरीका पता होता है द्रोणाचार ने भीम को भीम बनाया युदुष्टर को युदुष्टर बनाया नकुल सवदेव तैलवार बाजी में माहिर थे अरजुन की चर्चा सबसे ज्यादा हो जैसे द्रोणाचार ने और पांचों भाईयों की परिक्षा ली मशली की आँख वाली वह आईस की परिक्षा है उसमें पास सिर्फ अर्जुन हो रहा है क्योंकि अर्जुन का व्यक्तित तो है परिक्षा सब की हुई अब युदुष्टिर ने कहा कि मुझे पेड़ दिख बांता है वह में क्रेडिट देता है लेकिन हम जैसे द्रोणाचार ने पांचों भाईयों को समयान रूप से पढ़ाया ऐसे हम भी सबको समयान रूप से पढ़ाते हैं आपका सबसे प्रिया अर्जुन कौन अब तक राजू शुकला क्यों अचली जब वो मुझसे मिला तो पढ़ना आया है उससे का सर मुझे आप्शनल में तब विशे होता था तो उसने का मुझे सर एक आप्शनल में एंशन्ट हिस्ट्री रखना है तो मुझे लगा गयर इससे मना करते कि भीया तुम कुछ और करो जब तुमको पता ही नहीं विशे क्या होता है और फिर उस का आयस होता है तो वो मालब जिस आदमी का बैक्राउंड बहुत वीक है पढ़ाई जिसको एबी सीडी से पढ़ना है वो अगर आकर अपनी तयारी को मजबूत करके सेलेक्शन लेता है तो वो बहुत बड़ी प्लबती है भारत में शिक्षकों की परंपरा रही है आपने द शक्त मन और एक शशक्त शरीर कि चाहे वो चालक की हो या मैं हूँ या कोई भी सिक्षा को पैरामीटर एक ही है कि इसका मन कैसा है जैसे मलेक एतू और चंद्रगुप्त की कहानी है कि जब अंतिम समय आया और एक राजा दोनों में से किसी एक को चालक की को चुनना था तो उनने क्या कि क्या कि क्योंकि शरीर से दोनों सक्तिशाली थे मन से भी दोनों सक्तिशाली थे नएं लॉसब्ध नहीं है क्या की एक दिन चंद्रुप्त को एक माला पहन आई गले के नाप कि और मलेक एतू से कहा कि भई separately सब्सक्राइव और कि माला निकाल के लाव और ना तो मामा तूटे ना लड़का जागे Can a Hömitonoff तूनने ने जा के देखा और गले एकनाप की माला थी तो माल्य तूने दो मिनट के बाद आके गहाँ गुरुज ईआ तो माला तूटेगी या लड़का जागेगा फिर खैर कुछ दिन बाद भीता वही माला चानक के ने मलेक एतू के गले में पहनाई और गले के नाप की माला पहनाई और फिर एक दिन यही सवाल किया चानक की उसको चंद्रगुप्त को कि भाईया जाओ माला लेकर आओ और ना माला तलवार उठाई और मारा मलेक एतू की गर्दन उल गएगी उसना गुरुदेव यही एक रास्ता था बोले तुम राजा बनने योग यो क्योंकि तुम्हारे पास सशक्त मन सशक्त शरीर के साथ साथ एक बहुत प्यारी चीज़ है जिसको विवेक कहते है तो पैरामीटर हम जरूरता क्यों नहीं कहेंगे देखिए ऐसा होता है ना कि सद्धांद होते हैं जैसे किंग्शिप नोज नो किंशिप यह सद्धांद है इसलिए हर आदमी को आप राजनीती में जाते हुए नहीं देखोगे क्योंकि हर आदमी सद्धांद को सुन तो लेगा समझ नहीं पा अगर वो इस सद्धान्त को वाइलेट करेगा, महाभारत का युद्ध पूरा इसी सद्धान्त पर है, तो अगर जो भी सद्धान्त को वाइलेट करेगा, फिर वो अंदर जा ही नहीं सकता, वो उसको कुरूरता नहीं मानती, वो उसको बलिदान मानती है, त्याग मानती है. चलिए वापस लोड़ते हैं वाइरलिटी के सवाल पर आप मुबाइल के जरीए ही वाइरल होते हैं उसी पर सबसे ज़्यादा देखे जाते हैं लेकिन आप मुबाइल के बहुत खिलाफ हैं और खासतर पर बच्छों के मुबाइल के इस्तमाल को लेकर बहुत खिलाफ हैं मैं मोबाइल के खिलाव नहीं हूँ एक उसका अपने एक इस्तमाल है मैं खुद इतनी डॉक्यमेंट्रियां देखता हूँ यह इतना प्यारा इंस्ट्रुमेंट है लेकिन आप इसे यूज कर पाएं कितना यूज और मिस्यूज अगर आपको नीन नहीं आ रही और आप मोबा बाइल लेके चा रहें लेकित हैं मैं फिर मुझसे बात आप ऑलका है नहीं यहारे हो है कि यार मोबाइल ले लीके वासरुम में जा रहें तो आप वह मोबाइल जो आपको सख़ा दे सकता है जैसे आमाने शूर नमस्कार मोबाइल से ही सीखा शुबह लगाया और बाबा रामदो जी करते हैं और उनके साथ मैंने भी किया तो मेरा यह कहना है कि इस मोबाइल का मिस्यूज नंकिया जाए वरना वह आपके सोचने की छंबता को मार देगा जब आप पूजा कर रहे हैं जब आप पढ़ाई कर रहे हैं प्रेम कर रहे हैं तो आप इससे दूर रहे हैं नहीं तो यह आपके सोचने की छमता को मार देगा और आपके पूरा जीवन नर्क बना देगा लेकिन युवा जो आप पास आ रहें हैं आप बहुत सालों से पढ़ा रहे हैं क्या मोबाइल का बदलाव वियवहार में जो ईवा पढ़ने के लिए आ रहे हैं या UPSC ए-अस्परेंट बनने के लिए बंदे हुए आपके पास आ रहे हैं उन लेकिन कोरोना के बाद से जो जनरेशन आ रही है ये क्लास में शान दोकर बैट रही है 400 बच्चा 500 बच्चा ढाई घंटे टीचर बोल रहा है इसको सवाल ही नहीं पूछना और सवाल ना पूछना ये मरे हुए दिमाग के निशानी है क्योंकि जब आप डाई घंटे बोलते हैं तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपके मन में कोई भुर्योसिटी नूए मैं चोटे सी बात बोलता हूं मह्मुद घजनी हिंदू हिंदुस्तान आया सेना सेन लेकर आया मोमद गौरी सेना लेकर आया magतcoin अलेकर आया यह कैसे भारत जीत गए यह बात उटनी चाहिए यह बागी लोग सेना लेकर रहा है सोच नहीं रहे ना मनन नहीं कर रहे हैं जैसे अध्यन के साथ एक शब्द है मनन यह इन्होंने मनन करना छोड़ गया मोबाइल ने इनका मनन चीन लिया है यह से पहले हम में याद है आपको भी याद होगा कि हमारे घरों में मूवी देखने पर बड़ा प्रतिबंद था आपको भी आदो कि अगर पिक्चर हॉल में कोई दिखाई पड़ गया चर्चा होती थी कौन सी फिल्म जा रहे हो क्यों जा रहे हो और कोई मतलब माबाब हमारे भले ही अनजाने में लेकिन वह कैते थे अगर पिच्चर हॉल में देख लिए तो टांग तोड़ देंगे तुम्हारी इस वाकई में हुआ एक बार तुम्हारा क्या हूं मैं पखड़ा क्या हूं विनोथ सिनेमा हॉल है हमारे अगोंड़ा में और खून-पस स्वागत करना शुरू किया लेकिन मुझे लगता है कि ऐसा क्यों कहते थे मूवी जो है किताब किताब अगर हमारे पैर में लग जाती है तो हम उसे उठाकर अपने सर में लगाते हैं क्योंकि एक परग्राफ पढ़ने के बाद अगर आप उसका मनन नहीं करते हैं तो वह करने का माध्यम है मूवी क्या कहती यह कहती है आप सोचो माध मैं दिखा रही हूं तो जितना व्यक्ति मूवी से जुड़ेगा सिरीजों से जुड़ेगा उसकी सोचने की छमता मर जाए क्योंकि उसे सोचना ही नहीं है तो सब सामने चल रहा है लेकिन रोजा सर एक अभी म मैं आपको बताऊं मेरी बेटी से भी मैंने बात की तो बात हुई मैंने का कि तुम्हें यह जानकारी पता है तो उसने का वाइड़ वाइड़ नीड़ रिमेंबर इस बिकाज गूगल है ना और जब मैंने इस पर तर्क किया तो उसने का कि आई यू थिंकिंग अबाउट यह जो यूवाओं को लग गया है बहुत सारे बच्चों जो आज इस तरह से मान रहे हैं कि बहुत सारी चीज़े मुझे याद करने सोचने की जरूरत ही नहीं क्योंकि यह तो मेरे लिए on call है मैं कभी भी खोज लूँगा इस चीज को क्या आपको लगता है कि यह सोचने की इक्षमता को कम कर रहा है यह हमें अच्छा एग्जीक्यूटर तो बना सकता है लेकिन अच्छा थिंकर नहीं बना सकता आपने मूवी देखिए थ्री इडिएट उसमें जो रैंचों है न आज का यूवा ज्यादतर चतुरलिंगम मॉडल पर है चतुरलिंगम को टॉप करन नहीं है चतुरलिंगम चाहता कि पूरा स्कूल उसे जिल्ले इलाही करें हर जगां वो सुप्रीम रहे लेकिन उसका दिमाग डिस्टर्ब है जब वो स्पीच देने जाता है वो दूबे लाइब्रेडिन उससे कहता है कि मैं आपको एक बार स्पीच पढ़के सुनाता हूँ जानना नहीं है दूबे जी रट लिया है पर वो उसकार का करता है कि रांचो जो है वह एक ऐसा कर्यक्टर इसकी समझ की चंता बहुत आई है मैं भी कहता हूं सब जानने की जरूरत नहीं है सब कुछ रटने की जरूरत नहीं है अब किसी का ड्रेस रटने की जरूरत है लेकिन समझने की तो जरूरत हमेशा रहेगी न सब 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 decorum करो होती है कि समय पास होनी चाहिए अर्थ विवस्था समराज जी की जननी है जो एकनामिक शक्ती होगा वही राजनितिक शक्ती होगा ये बात समझना तो जरूरी है ना तो रटना किसी चीज को वो अलग बात है किसी चीज को समझना सर आप शिक्षा जगत से इतने समय से जुड़े होएं जो हमारी शिक्षा है जो परफामेंस का प्रेशर है वो उससे छात्रों को बच्चों को इंसुलेट करना नामुम्किन है और अब तक्नीक इतनी जादा आ चुकी है अब हम AI के भी यूमनाइजर्स के उपर आ गए हैं कि पंतता विनाश का कारण रही है तेक्षन जी का सबसे प्यारा पहलू यही है सिर्फ मानव है जो टेक्नलोजी से जुड़ा हुआ हैं पशु आज भी वैसे भोजन कर रहा और वैसे ही रह रहा है व्रिक्षों को तो कोई वो अपने आपको थोड़ा इवाल्व करते हैं पर से उनका कोई लेना देना माना है जिसके पास टेक्नलोजी जैसा एक वरदान है यही टेक्नलोजी उसके लिए वरदान बनती है और यही टेक्नलोजी उसके लिए अभिशाब बनती है यह एई हमारे लेकितना काम का है कितनी बड़ी चीज है लेकिन मैंने एक मूवी देखी थ पैदा हो सकता है तो आर्टिफीचल इमोशन पैदा होने में टाइम नहीं लगेगा और अगर ऐसा हुआ मुझे मूवी की लास सीन बड़ी प्यारी लगती है बच्चों का स्कूल का डेलिगेशन म्यूजियम जाता है तो वहां चिट्टी का सर रखा होता है तो पूछता है कि लड़की छोटी सी पूछती कि मैडम यह यहां इसका सर क्यों कट गया तो टीचर उसके सर पे हाथ रखती बोली इसके दिमाग की वज़ा से है तो ऐसा ही कुछ अगर मानो कितना भी यंत्र बना ले लेकिन अगर वो यंत्र के आधीन हुआ जब तक वो उसका मालिक है तब यंत्र को चलाएगा जिस दिन वह उसके आधीन हुआ यंत्र उसे खतम करतेगा हम जोडने के साधन बना रहे हैं सोशल मीडिया जोडने का जोडने का लोगों को जानने का समझने का पहचानने का बहुत सशक्त माध्यम है लेकिन फिर भी हम बहुत अकेले हो रहे हैं की लत्मे हैं जो आप पढ़ा रहे हैं जो आप देख रहे हैं यह बहुत सारी उमीदों के साथ जरूर आते हैं लेकिन क्या इनमें वो बाहुबल नहीं है या वो जो मानसिक शमता होनी चाहिए वो नहीं आप आ रही है कहां चूक रहे हैं पैरेंटिंग से लेकर कि अगर आपका मन खुश नहीं है और शरीर शशक्त नहीं है तो इस दुनिया में आपको कुछ भी मिल जाए कुछ भी आप उसका आनंद नहीं ले पाऊगे क्योंकि आनंद के लिए शक्ति चाहिए हिजड़ा क्यों गाली मानी जाती है एक समुदाय है वो एक क्रोमोस्रमल डिसफेशंसी है उनके अंदर उन्हें गाली नहीं देनी चा होता है कि इन्होंने मुझे हिड़ा कह दिया तो भौतिक वाद का भोग सिर्फ अध्यात्मिक व्यक्ति ही कर सकता है और आज के युवा के जीवन से अध्यात्म पूरी तरह से गाय भूरा वो कहता है यह धर्म यह पाखंड यह आविश्वास यह ध्यान यह कुछ भी नहीं हो सकती है और बढ़े मुझेतार बात कि ऐसे हजारों वीडियो अब सोचल मीडिया पर आ रहे हैं जो बता रहे हैं कौन सी दवा दस घंटे काम करती है कौन सी दवा बीस घंटे काम करती है यह सिर्फ मानसिक खोकलेपन का प्रेणाम है मैं अगर बीस साल का युवा असी साल का अगर आदमी ढूंड रहा है तो एक बार उस पर दया खाई जा सकती नाराज नहीं हुआ जा सकता लेकिन बीस साल का युवा अगर ऐसा कर रहा है तो इन्होंने क्या किया है इन्होंने भौतिक वात को तो पकड़ लिया पर यह अध्यात्म को भूल है जो इस देश की जा कारण है बिलकुल कारण है बहुत बड़ा कारण है अब तो हम कुछ छुपाई नहीं सकते बच्चों से जैसे आज से 40 साल पहले बहुत सारे विशे थे जिन पर जानना बहुत मुश्किल था काम एग विशे है सेक्स एक विशे है उस पर जानना बहुत मुश्किल है अब अपने बच्चों से कुछ छीपाई नहीं सकते हैं तो कलाएगा कि środके असल कbnb बातें करते हैं वो जीवन के इस दर्शन के उपर चर्चा करते हैं इसके लिए हम क्या करें ये तो बाते बहुत जगा सुन लेते हैं इतिहास एक ऐसा विशह है जब मैं रॉबर्ट क्लाइव को पढ़ाऊंगा तो मैं बताऊंगा कि आनिस्टी इस नॉट बेस्ट पॉलिसी क्योंकि प्लासी पढ़ा रहा होता जोगर्फी पढ़ा रहा होता इकान भी पढ़ा रहा होता तो उसमें कहानियां होती ही नहीं इतिहास कहानियों का ही विशह है और जितना जादा कहानियों से उसे जोड़ा जाएगा उतनी जादा समझ व्यक्तिकी बढ़ती चली जाएगी तो जब मैं उन खेत्र के जो टॉपर हैं पढ़े लिखे लड़के हैं आईयस अधिकारी हैं अगर वह ऐसा कहें तो यह माना जाए कि हां भाई यह बात जायज है लेकिन आज के समय में जब हर कोचिंग का अपना एक आईटी सेल है छे-स मैं आपको भी पता है कि किसी के बारे में कुछ भी ट्रेंटर पर या सकता है ट्रेंड करेंड कराया सकता है आज को यह वह ने मैं कभी-कभी खुद से वाइरल होता हूं प्लान करके कुछ मुद्दा देता हो लोगों को कि भीया बहुत दिन हो गया बड़ी चांती पहली हुई है यार हंगामा नहीं हो रहा है तो तो चर्चा की भूख है ना भूख नहीं है फिर आप जब जानते कि अब आप लोग दु आज सोचल मीडिया के दौर में कोई अवसाद में हो ही नहीं सकता कुछ तो बाहर निकालिए कुछ तो बढ़ियां बोलिए कुछ तो कहिए कही न कहीं कोई न कोई आपको रूटेट यही तो हो जा सर यही तो इंस्टेंट ग्रैटिफिकेशन है जो युवाओं को जो है बे अभी मैंने वीडियो देखा बड़ा प्यार वीडियो बहुत प्यारा मैं उन लड़कों की तारीफ करना करता हो मैं नाम तो नहीं जानता विडियो बनाया कि हस्बेंट वाइफ लट रहे हैं और असमेंट वाइफ को धक्का दीता है तो वाईफ जाने लगती तो दूर से श्चत्य था तो आता है हुआ पत्नी को मार रहा हूं शरम नहीं आती तुमको है तो लड़की अपनी को तरफ देक uses को कलंड रहा होता है अपने इसमेन को नहीं को लटे गो हुत कैई लेडि आёт है इनकी कि कभी भी मिया वीवी के जगले में दंडा करने की कोशिश मत करना तो मेरा मानना यह है कि अब कितना प्यारा मैसेज है यह यह जो पिक्चराइजिशन किया गया है किसी भी चीज को दो तरह से प्रेजन किया सकता है एक एक अनकॉंस्टिशनल तो कॉंस्टिशनल प्रेजनेशन हमेशा काविले तारीव है आप गोंडा से आते हैं वहां आपकी पैदाईश होई और पूर्वांचल का इलाका जो है वह अपराद के लिहाद से और विकास के लिहाद से उसकी बहुत सारी चुनातिया है आप पूर्वांचल को अलग सुबा बनाएंगे या पूर्वांचल में क्या बड़े बदलाव करेंगे मैं सिर्फ एक बदलाव करूंगा मेरा मानना यह कि जिस समाज की सोचने की छमता अच्छी हो जाएगी वह समाज खुद अच्छा होता चला जाएगा उसका मैं एक बहुत ज्यादा एप्लाइड प्रेशर विहीं परसेंटेज और सेंटेज सिस्टम तो मैं सब दोस्त कर दूंगा इस्किल बेस्ट बहुत साई लड़के आते हैं केतने साथ हमारे पास सर कोचिंग करने का पैसा नहीं है अगर इनोंने टेंथ में ट्वेल्ट में ग्रेजुएशन में कोई भी एक स्किल सीखी होती तो मेट्रोज में रहना स्किल के साथ कितना असान होता है तो स्किल डेवलपमेंट कर गवर्मेंट उसको करी रही है अपलाइड एड्यूकेशन और कोई परसेंटेज कोई चेज कुछ भी नहीं पूरवांचल के इलाके में यो जितने होगा वहां यह गन कल्चर होगा जहां कैप्टलिजम होगा वहां गन कल्चर नहीं होगा तो आप अफगानिस्तान देखो सिर्फ गन कल्चर है कैप्टलिजम है ही नहीं तो जब तक सामन्तवाद यूपी बिहार जैसे स्टेट में सक्तिशाली रहेगा तब तक गंजगल चर रहावे akan दिखर किंव अभी चर्चा हो रही है प्रशांद किशौर को लेकर उन्हें कलिये एक राज्णितिक पार्टी बनाई है और वो भी काफी बातों को लेकर और उन्होंने अपनी पार्टी की तरफ से राइट टू रिकॉल दिया है आप एक राजनितिक इतिहास के शिक्षक और राजनितिक चिन्ता कोने के नाते सही मानते हैं यह होना चाहिए व्यापक स्तर पर प्रशांद किशोर जी को मैं एक का बहुत ही कि सब इंसान अच्छा मेरी व्यक्तिकत उनसे मुलकात तो नहीं हो पाई हमारा उनका प्रोग्राम बिहार में एक साथ था लेकिन जिस एजेंडा को लेकर वो चल रहे हैं जिस मिशन को लेकर चल रहे हैं वो कि मुझे बिहार को बिहार की जनता एक मौका उन्हें देती हैं तो वो काफी कुछ बदलाव निश्यत तोर पर करेंगे भारत के नेताओं के तोर पर भारत का फ्यूचर लीडर क्योंकि आपके बहुत सारे बयान हैं वो वाइरल होते रहते हैं और उसको राजनितिक सुविधा के अनुसार इस ने बिल्कुल नहीं वो संदर ऐसा नहीं था कुछ किसी मुद्ध में चर्चा कर रहा था और शायद कुछ विधान लौ अगरा बना था उसी संदर में मैंने कहा था बहला एक तंज मैंने किया था कि मोदी जी को अब कुछ नहीं सोचना चाहिए अब बिलंब के ही कारण स्वामी कि आप देर किस बात किये आप इस देश की सत्ता पर विराजमान है आपको पता है चीजें बिगडी हुई है ऑपरेशन करना ही पड़ेगा तो मेरा कहना था कि आप किस चीज के लिए वेट कर रहे हैं उस संदर में मैंने कहा था आपने तो संसद को महल बनाने की बात थक कर लिए उस उतनी क्लिपिंग उनोंने काटी इस बाकि मेरा उनको मैंने उनकर उपर कोई वेंग नहीं कि ता तंज के रूप में कहा था कि अब आप देर मत करिए आपको पता है कि सब कुछ बिगला ही हुआ है जैसे ही टलर आया जर्मनी कि जितनी कुरीतियां विसंगतियां जो भी था उसने जर्मानी को ये सिखाया कि अगर अगर सही डंग से नहीं चलोगे तो मेरे जैसा पूई हिटलर फिर पैदा dann ga ja कुछ कुछ बिमारियां होती ना जिनको आप दवा से ठीक ही नहीं कर सकते हैं भारत का भविश्य का नेता जो मौझूदा लोग है उन में से आपको कौन लगता है उस बेस्ट फिट टू लीड इस कंट्री फिलाल तो मैं देख रहा हूं कि अखलेश यादो जी हमारे जो नेत आए यूपी में मैं तो उनको बहुत अभी रीसेंटली मैंने कि स्टेटमेंट दिया था वी बड़ा वायरल हो गया तो उनको आपने उनकी पेका था बिलकुल क्योंकि मुझे लगता है कि वह पढ़े लिखे इंसान है और जब मैं उनकी स्टेटमेंट एक चीसे में उनको यहां से यह भी मैं इंसे कहना चांथाओं कि कुरोध ना खिया के लिए राजनेटा के लिए अच्छा नहीं है कि जब भी हम उस पे सफर करते हैं तो हमें पूरे इंडिया में सबसे बहतरीन एक्सप्रेस वे है और वो एक विजिनरी उनको पता है अर्थव्योस्ता और समराज और समाज का क्या संबन है लेकिन ओजा सर सारी जो विकास की बहस है वो तो अंततो गत्वा वोट और वोट के रेजर्वेशन पर आकर अटक जाती है रेजर्वेशन चाहे शिक्षा का हो चाहे नौकरियों का हो और ये किसी जाती का मसला नहीं लेकिन हर वेक्ति जो जहां है चूकि संसाधन कम है इस देश की जनता को पता चलेगा कि सिक्षा के छेत्र में क्या हो रहा है डिफेंस के छेत्र में क्या हो रहा है स्वास्ति के छेत्र में क्या हो रहा है यह सारे डिसकुशन अपने आप पीछे चले आएंगे आप मुद्दा बनाने तो दी जनता को पता ही नहीं जनता घूम घ आपके प्रतिनित हैं आपके पैसे से इनको वेतन मिलता है जिस देश की जनता यह नहीं जान पाई मैंने भाई को कई बार लोगों से पूचा जिस लोग डॉड़े को माईबाब बना लिया हां कूदे पैर चूने के लिए गिर गए तो मैंने पूचा कि पूपा है तुम्हार प्रतिनी दिये हमें इन से सवाल करना है जैसे हमारी जनता विपक्ष के नेता को सरकार का दुश्मन मानती है जबकि डिमोक्रसी में विपक्ष का नेता सबसे इंपॉर्टेंट है जो सरकार को जिंदा रखता है जनता के प्रति जवाब दे रखता है वही विपक्ष है तो जिस देश की जनता बहुत संक्यक जनता विपक्ष के नेता को दुश्मन माने आप सोचो वहां रिजर्वेशन और जात यो धर्म पर राजनीती नहीं होगी तो क्या होगा एक आखरी सवाल ओजह सर की नई क्लास जिसमें धर्म भी पढ़ाया जाता है गीता भी पढ़ाई जा स्थापना की है पूसा रोड में करूल बाग में कल्यांजोलर्स को उपर और मेरा उद्देश सिर्फ यह कि जो नई जेनरेशन आ रही है उसके अंदर इंसाइट की कमी है पढ़ना नहीं है आई एस बनने के लिए जो सबसे इंपॉर्टन चीज है वो है अंतर द्रिस्टी क जागरित होना और मेरा पूरा उद्देश यही है क्योंकि एक बार अंदर एक लौ जल गई तो वो आपको अपके मंदिल तक पहुंचा लेगी जली उम्मीद यही की जानी से है यह होजा सर कि भारत में शिक्षकों की और शिक्षा से राज्डितिक क्रांती और बदलाव की एक लंबी परंपरा रही है आशा की जानी चाहिए कि आप जो कुछ पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं वो बदलाव युवाओं के पौरुश और उनके संकल्प से इस देश की तकदीर को भीताय करें बहुत बहुत शुक्रिया अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रही हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और फेस्बुक पर देख रही हैं तो हमारे पेज को लाइक करें आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरूसे के लिए बहुत धनिवाद